हेलो दोस्तों, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Online Adda For Study YouTube channel पर। इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं कई बड़ी और लेटेस्ट अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है आप सभी के लिए खुशखबरी को लेकर, और खुशखबरी देखने के लिए मिल रही है यहाँ पर नई शिक्षक भर्ती के बारे में। जी हाँ दोस्तों, उत्तर प्रदेश के अंदर नई शिक्षक भर्ती के लिए जो विज्ञापन है जारी किया गया है, जिसमें नई शिक्षक भर्ती के लिए विज्ञापन जारी करते हुए आवेदन से संबंधित पूरी जानकारी दे दी गई, कब से आपके आवेदन होंगे, क्या इसकी प्रक्रिया देखने के लिए मिलेगी, वेतन कितना दिया जाएगा, पैंसठ हज़ार वेतन के साथ साथ अगर बात की जाए बीएड और बीटीसी को लेकर झटके के बारे में, क्या वजह है, क्यों ऐसा देखने के लिए मिला है, योग्यता क्या क्या है, कौन कौन फॉर्म भर सकता है, इससे संबंधित और भी तमाम जानकारी डिटेल में हम कवर करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें और वीडियो को लाइक कर दें, जिससे कि आपको रियल ऑथेंटिक जानकारी Online Adda For Study YouTube channel के माध्यम से मिलती रहे। जैसे ही उत्तर प्रदेश के अंदर कोई भी नई और बड़ी अपडेट आती है तो आप सभी को Online Adda For Study YouTube channel के माध्यम से दे दी जाती है। अब यहाँ एक बड़ी अपडेट ये है कि उत्तर प्रदेश में नई शिक्षक भर्ती को लेकर विज्ञापन जारी कर दिया गया है। विज्ञापन जारी करने के साथ साथ ही आवेदन कार्यक्रम भी दे दिया है, कब से कब तक आप लोग आवेदन कर सकते हैं। आवेदन के अलावा एग्जाम को लेकर ही मैं आपको बता दूंगा, लेकिन अगर बात की जाए यहाँ पे वेतन को लेकर, तो वेतन की सबसे बड़ी जो चीज़ है वो आप सभी के लिए कि पैंसठ हज़ार इसके अंदर वेतन देखने के लिए मिल रहा है। लेकिन इसके अंदर एक चीज़ और है जिसके बारे में थोड़ी डिटेल में चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं सीधे ऑफिशियल नोटिफिकेशन के बारे में। अगर आप इस वैकेंसी में इंटरेस्टेड हैं तो मैं आपको बता दूं कि इस वीडियो के अंदर आपको तीन तरह की जानकारियां दी जाएंगी। पहली जानकारी ये होगी कि आपके इसमें कैसे विज्ञापन से संबंधित जानकारी, पहले मैं आपको विज्ञापन दिखाऊंगा, फिर आपको विज्ञापन के साथ साथ मैं आपको बताऊंगा कि इसमें फॉर्म कैसे भरना है, इसी वीडियो के लास्ट में पता चल जाएगा। और तीसरी सबसे जो बड़ी जो चीज़ है उस पर थोड़ा डिटेल में चर्चा कर लेंगे। चलिए सीधे बात कर लेते हैं इससे संबंधित ऑफिशियल नोटिफिकेशन के बारे में। यहाँ पे आप सभी के सामने ऑफिशियल नोटिफिकेशन देखने के लिए मिल जाता है। इस नोटिफिकेशन को लेकर अगर आप लेना चाहते हैं तो आपको कुछ भी नहीं करना है, आपको बस ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है। कौन सी ऑफिशियल वेबसाइट है वो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगी। ये वाली ऑफिशियल वेबसाइट जारी हुई है। इसको लेकर दो विज्ञापन जारी हुए हैं अब तक, दो विज्ञापन। एक विज्ञापन जो समाचार पत्रों में आता है, दूसरा विज्ञापन वो है जो आप सभी के लिए ऑफिशियल वेबसाइट पे आता है। आपको जो मैंने वेबसाइट दिखाई है आप उस पर जाकर के विज्ञापन डाउनलोड कर सकते हैं या समाचार पत्रों के माध्यम से जारी किए गए विज्ञापन को भी पढ़ सकते हैं। मैं आपको इसमें दोनों को लेकर ही जानकारी दे दूंगा, क्योंकि इसमें इसमें जानकारी तो दी गई लेकिन पूरी जानकारी नहीं दी गई। यहाँ पे लिखा हुआ है कार्यालय अटल आवासीय विद्यालय के माध्यम से इसको लेकर विज्ञापन जारी किया गया है। अब ये जो विज्ञापन आपको देखने के लिए मिला वो कहाँ से है, आप गोमती नगर लखनऊ तो जानते होंगे कहाँ पर, उत्तर प्रदेश से। टेलीफोन नंबर वगैरह भी दिए गए, टोल फ्री नंबर भी है, ईमेल आईडी भी है और इससे संबंधित और भी जानकारी भी।
इसी तरीके से अगर बात की जाए विज्ञापन जारी करने की तिथि सत्ताईस ग्यारह दो हज़ार चौबीस रखी गई है। प्रेस विज्ञप्ति आप सभी के सामने है। लिखा हुआ है कि उत्तर प्रदेश के समस्त राजस्व मंडलों के एक एक जनपद में कुल 18 आवासीय विद्यालयों का संचालन किया जा रहा है। नए शैक्षणिक सत्र में 2025 से 26 में विभिन्न अटल आवासीय विद्यालयों में हिंदी विषय के लिए यहाँ पे आपकी जो वैकेंसी देखने के लिए मिली है वो सब्जेक्ट वाइज वैकेंसी है। सब्जेक्ट वाइज वैकेंसी के अंदर अलग-अलग ब्यौरा जारी किया गया है। जैसे कि अगर बात की जाए हिंदी विषय की बात की जा रही है पीजीटी के लिए, ठीक है, हिंदी विषय पीजीटी के लिए 18 पद देखने के लिए मिलते हैं। इंग्लिश विषय की बात की जाए तो उसके लिए भी 18 हैं। गणित विषय पीजीटी की बात की जाए तो उसके लिए 20 पद हैं। विज्ञान यानी कि आप जीव विज्ञान भी इसको कह सकते हैं, विषय के पीजीटी के 18 पद हैं। सामाजिक विज्ञान यानी कि इतिहास और भूगोल की बात की जा रही है, उसके लिए यहाँ पर तकरीबन 19 पद हैं। हिंदी विषय टीजीटी की बात की जाए टेन ग्रेजुएट टीचर के लिए तो यहाँ 18 पद हैं। अंग्रेजी विषय टीजीटी के लिए भी 18 पद हैं। गणित विषय के टीजीटी के लिए भी उन्नीस पद हैं। विज्ञान विषय टीजीटी के लिए 18 पद देखने के लिए मिलते हैं और सामाजिक विज्ञान टीजीटी के लिए 18 पद हैं। संस्कृत विषय की टीजीटी की बात की जाए तो उनके लिए 18 पद हैं। संगीत विषय की टीजीटी की बात की जाए तो 6 पद हैं। पीईटी यानी कि फिजिकल एजुकेशन टीचर की बात की जा रही है, उसके लिए पदों का डाटा यहाँ लिखा हुआ है, 7 पद देखने के लिए मिलते हैं। आर्ट एंड क्राफ्ट के विषय के लिए 2 पद हैं, अर्थात कुल 217 पदों पर ये जो विज्ञापन है जारी किया गया है। अब इसमें विज्ञापन को लेकर लिखा हुआ है जिसे हेतु योग्य अभ्यर्थियों को अनुबंध के आधार पर एक वर्ष के लिए रखा जाना है। ये विज्ञापन जो समाचार पत्रों में आता है उसको लेकर मैंने आपको बता दिया था। अब इसमें और भी बहुत सारी जानकारियां हैं जो इसके अंदर नहीं दी गई हैं, वो आपको मैं बता देता हूँ। आवेदन करने के लिए वैसे तो आपको 17 दिसंबर 2024 तक का समय दिया गया है, हालांकि मैंने वहाँ 16 लिख दिया है तो उसको आप परेशान मत होना, लेकिन आवेदन आपको इस तारीख से पहले पहले करने हैं। ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है जो कि मैं आपको आगे दिखा दूंगा। यहाँ पे इससे संबंधित एक डाटा दिया गया है कि जो आपके अटल आवासीय विद्यालय वहाँ पे टीजीटी और पीजीटी के लिए जो विज्ञापन निकाला गया है, चयन के लिए जो प्रक्रिया है वो आप सभी के सामने है। अब इसमें एक सबसे बड़ी जो चीज़ मैं आपको बता दूं कि आपको कैसे कैसे आवेदन करना है, लेकिन उससे पहले मैं आपको समझा दूं कि जो विज्ञापन जारी किया गया है पूरे तरीके से रियल है, पहली चीज़। दूसरी सबसे बड़ी जो चीज़ है बीएड और बीटीसी करने वाले अभ्यर्थियों के लिए, उत्तर प्रदेश में बीएड और बीटीसी करने वाले अभ्यर्थियों के जो हालात हैं पिछले 5 और 6 सालों में काफ़ी ज़्यादा परेशान कर देने वाले हैं, क्योंकि यहाँ पर भर्तियाँ जैसे तैसे तो कोई आती है और आती भी है तो उसके अंदर कुछ किसी और कोई आवेदन करने के लिए मांग लिया जाता है। अब यहाँ पीजीटी और टीजीटी के चयन पदों के लिए आवेदनकर्ता से पात्रता है एवं मानदंड यहाँ पर जारी किए गए, सॉरी मानदेय जारी किए गए। लेकिन अब यहाँ काम की बात यह है कि यहाँ पीजीटी के लिए 93 पद हैं और टीजीटी के लिए 124 पद हैं, और यहाँ पे जो योग्यता रखी गई है उसको देखकर निश्चित तौर पर अभ्यर्थियों को झटका लग जाएगा, क्योंकि अगर आप पैंसठ हज़ार वेतन दे रहे हैं तो कम से कम ऐसे अभ्यर्थियों को वेतन दो जो नौकरी करना चाहते हैं, जो नौकरी करने से हट चुके हैं उनको नौकरी देने का फ़ायदा क्या है।
मुद्दे की बात यह है कि यहाँ पर नवोदय, सैनिक स्कूल या केंद्रीय विद्यालय या उत्तर प्रदेश के माध्यमिक शिक्षा परिषद के कोई भी जो सेवानिवृत्त अध्यापक हैं उन्हीं को सिर्फ आवेदन करने का मौका दिया गया है। आयु की बात की जाए तो इकतीस तीन दो हज़ार चौबीस से लेकर पैंसठ वर्ष से अधिक की नहीं होनी चाहिए। कम आयु वाले को वरीयता देना चाहते हैं। एक तरफ ये चाहते भी हैं कि पैंसठ साल से ज़्यादा का ना हो और दूसरी तरफ चाहते हैं जितनी कम आयु होगी उसको हम वरीयता देंगे। तो दिक्कत वाली बात यह है कि आप पहले से ही फ्रेश कैंडिडेट को यहाँ पर नौकरी के लिए रख सकते हैं। ये जो शर्त रखी जाती है ना सेवानिवृत्त अध्यापक की, इसने पता नहीं कितने घरों को बर्बाद कर दिया है। पता है क्यों? क्योंकि किसी और को रोजगार दोगे जिसके पास में, जिसका पेट पहले से भरा हुआ है उसको हम रोटी दे रहे हैं, उसका फ़ायदा क्या है? और जिसके एक है जिसके घर में आटा ही नहीं है, कम से कम हमें उसको रोटी देनी चाहिए जिसके घर में आटा ना हो। हम रोटी किसको दे रहे हैं? सेवानिवृत्त को, जो पहले से अपना पेट भर चुके हैं। नवोदय, सैनिक, केंद्रीय विद्यालय, माध्यमिक शिक्षा के अंदर जो नौकरी कर चुका होगा, मतलब समझो अस्सी से नब्बे हज़ार महीने कमाता रहा होगा। अब उसको अस्सी से नब्बे हज़ार कमाने के बाद में पैंसठ हज़ार की सैलरी के लिए जाना पड़े और पैंसठ साल से कम में तो पहले ही उनको रिटायरमेंट नहीं मिलता है, तो बचा क्या? ऐसे ही यहाँ पर अध्यापक टीजीटी के लिए विज्ञापन निकाला गया है, उसमें भी यही आवेदन कर सकते हैं। तो इन शॉर्ट अगर कहा जाए तो सरकार के माध्यम से विज्ञापन जो निकाला गया है तकरीबन 217 पदों के लिए, लेकिन इसमें फ्रेश कैंडिडेट के लिए कुछ भी नहीं है। यहाँ पर सिर्फ वही अभ्यर्थी आवेदन करेंगे जो हैं। यहाँ पदों का डाटा जो मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले दिखाया था, यहाँ पर वही योग्यता है जो मैंने आपको बता दी है, ठीक है। और इसके अलावा यहाँ टीजीटी के लिए भी यही योग्यता है। इसके अलावा अगर बात की जाए ऑफिशियल वेबसाइट तो ये वाली है। अगर आपको आवेदन करना है तो सत्रह दिसंबर 2024 शाम पाँच बजे तक इस वाली वेबसाइट पर जाकर के, सॉरी वेबसाइट में नहीं, ईमेल के माध्यम से अपना आवेदन पत्र भेजना होगा। बाकी आवेदन करने के लिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि आप किसमें आवेदन करना चाहते हैं, इसी में आपको मिल जाएगा। इसमें आपको अपना फ़ोटो लगा देना है, यहाँ लोकेशन डाल देनी है, यहाँ पे अपना फॉर्म सबमिट की तारीख डाल देनी है, पर्सनल इन्फॉर्मेशन, पिता का नाम, माता का नाम, कहाँ पे आप पहले नौकरी करते थे इसके बारे में क्लिक करके बता देना। और उसके अलावा फिर आपको क्या करना है, अपना जो एड्रेस वगैरह वो डाल देना। और एड्रेस के बाद में contact detail, email ID, date, genders और शादीशुदा है या नहीं, बस ये सारी चीज़ें डाल दो। उसके बाद में एग्ज़ाम से संबंधित अपनी जानकारी दे दो, क्या आपने किया है टेंथ, ट्वेल्थ या ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन। फिर उसके बाद में भाषा, ट्रेनिंग, ऑर्गेनाइजेशन, आउट इनकम और भी बहुत सारी चीज़ें जो चाहे तो डाल देना। बस यही काम की बात थी। फिर उसके बाद में आप यहाँ पर अपने साइन कर देना, नेम डाल देना, प्लेस और इसके अलावा डेट। आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा। सबमिट करने के बाद में, सबमिट तो नहीं होगा, आपको भरना पड़ेगा। भरने के बाद में इस वाली ईमेल आईडी पे भेज देना, फिर आपको ये बता देंगे नौकरी मिली कि नहीं। फिलहाल ये नौकरी जो निकाली गई है वो सिर्फ यहाँ पर आ, उनके लिए जो सेवानिवृत्त हैं। Thank you.